बागपत पोचे डिजीपी उतर परदेश ओपी सिंग ने पुलिस सिंग पर बड़ा बेयान दिया है ओपी सिंग ने प्रेसवर्ता में काया कि पिछले सालों से पुलिस के आच्रण में 40 प्रतक तक सुधार हो चुका है दरसल आपको बता दिए घटना बागपत की है और उतर परदेश पुलिस के मुखियों पी सिंग ने आज बागपत में दोरा किया है उन्होंने काया कि जहां उन्होंने नव निर्वता फायर स्टेशन के फीता काड़ कर उद्गाटन किया है उसके बाद ही फायर स्टेशन पर एक फोधार उपड़ भी किया है फायर स्टेशन के बाद डीजीपी बागपत पुलिस लाइन पहुंचे जहां अधिकारियों के साथ क्राइम को लेकर संभिक्ष में डीजीपी के दोरा के दुरान ही डीजीपी मेरट आईजी एससपी बागपत आदी मर्जोद रहे बागपत के दोरे पर आए डीजीपी ने परदेश में पुलिस का उपलब्दियों को नवगत करवाया है आप देख सकते प्राइम में के निउस चैनल के लिए बागपत से परदी प्यादों की खास रिपोर्ट इसकी विवेचना की जा रही है ना आप कह सकते हैं ना हम कह सकते हैं सबकी विवेचना की जा रही है मैंने कहा ना कि सारी विवस्ता कानून के अंतरगत की जाएगी कोई को बक्षा नहीं जाएगा कोई भी व्यक्ति कानून के उपर नहीं है चाहे वो पुलिस कर्मी हो और चाहे वो सामाने नागरिक हो मैंने पिछले वर्ष भी उन सभी पुलिस कर्मी हो कि उनने 181 को भी सोचा है कि उसको भी इंटिग्रेट करें तो हमारा इंटिग्रेशन का ये रहा सबसे बड़ी उपलब्धी हमारी रही है कि हमने जन शक्ति को बढ़ाने की कोशिस की है पिछले वर्ष आप सभी जानते हैं कि हमारा लगबग एक लाख तीस हजार हमारी वेकिंसी है पुरे उत्तरप्रदेश पुलिस में उस एक लाख तीस हजार में पिछले साल से हम लोगों ने भर्तियों का सिलसला शुरू किया और हमने लगबग एक तालिस हजार कुछ लोगों को भर्ती किया है और आने वाले समय में 52,000 लोगों की भरतियां हम करेंगे इस वर्ष के अंत तक हम 110,000 लोगों की भरतियां करेंगे जवान सिपाही आरक्षी के रैंक में और उनकी हम ट्रेनिंग करा रहे हैं पहला मौका है जब उत्रप्रदेश पुलीस ने ट्रेनिंग को पारा मिलिटरी फोर्सेज के अस्थानों पर भी कराया है CRPF, BSF, CISF, ITBP इन सब ओर्गनाजेशन में हमने अपने जवानों को भेज रखता है लेटिस्ट न्यूस देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूस चैनल को सब्स्क्राइब करना न भूले और साथ ही डेली अप्डेट्स पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें